एक्सरसाइज 5.2 आपके पाई चार्ट्स के ऊपर ये सारी बेस्ड है। पाई चार्ट मैं बता दूं आपको कि पाई चार्ट जो होता है किसी भी इंफॉर्मेशन को दिखाने का एक तरीका होता है जिसके अंदर ये सर्कल होता है और सर्कल्स के डिवीजन करके ये चीज़ पता चल जाती है कि कौन चीज़ कितनी है। चलिए क्वेश्चन वन को पढ़ते हैं। A survey was made to find the type of music that a certain group of young people liked in a city. एक शहर के अंदर एक सर्वे किया गया जिसमें यंग लोगों से ये पूछा गया कि आपको किस किस तरह का म्यूजिक पसंद है। Adjoining pie chart shows the findings of this survey. और जो ये साथ में पाई चार्ट बना हुआ है ये इसका रिजल्ट है। इसमें ये दिखाया गया है कि सेमी क्लासिकल 20% लोगों को पसंद है, क्लासिकल 10% लोगों को पसंद है, फोक म्यूजिक 30% लोगों को पसंद है और light music folk music 30% लोगों को पसंद है और लाइट म्यूजिक 40% लोगों को पसंद है। From this pie chart answer the following. इस पाई चार्ट को देखकर आप इन क्वेश्चंस का जवाब दीजिए। If 20 people like classical music, अगर 20 लोगों को क्लासिकल म्यूजिक पसंद है तो how many young people were surveyed? तो बताइए टोटल लोग कितने थे जिनका सर्वे किया गया। अब देखिए क्लासिकल म्यूजिक की परसेंटेज दे रखी है और इस परसेंटेज की जो फिगर है वो दे रखी है, हमें टोटल निकालना है। तो देखिए इसका आंसर किस तरह निकलेगा। हमें दे रखा है कि 20 क्लासिकल म्यूजिक है ना, तो क्लासिकल म्यूजिक सॉरी 10% है, तो 10%, तो 10% of total people, total people का जो 10% है वो 20 है। तो ये इक्वेशन बन गई। हमें निकालना है टोटल पीपल, तो टोटल पीपल को हम एक तरफ रख लेंगे और यहां पे 20 है, यहां जो है टेन अपॉन हंड्रेड है, जब इस तरफ जाएगा तो ये जो 10 है ये तो नीचे आ जाएगा। इक्वेशन का रूल होता है दूसरी तरफ जाती है तो जो मल्टीप्लाई में चीज होती है वो डिवाइड में आ जाती है, और ये जो 100 है ये ऊपर चला जाएगा। अब इसे जब सॉल्व करेंगे तो एक जीरो से ये जीरो कट गया, ट्वेंटी टेन ज़ा टू हंड्रेड, यानी टोटल टू हंड्रेड, टू हंड्रेड लोग हैं जिनका सर्वे किया गया। ये फर्स्ट पार्ट था। सेकंड पार्ट में पूछा है which type of music is liked by the maximum number of people. किस तरह का म्यूजिक है जो ज़्यादातर लोगों को पसंद है। तो ज़्यादातर लोगों को आपको यहाँ डिवीजन से ही पता चल जाएगा। देखिए सबसे ज़्यादा जो हिस्सा आ रहा है ये आ रहा है लाइट, यानी कि लाइट म्यूजिक, ये 40% है। तो सेकंड का आंसर होगा लाइट म्यूजिक।
लाइट म्यूजिक सबसे ज़्यादा लोगों को पसंद है। Third question, if a cassette company were to make thousand CDs, how many of each type would they make? अगर कैसेट कंपनी को टोटल वन थाउजेंड सीडीज बनानी है तो हर तरह के म्यूजिक की कितनी कितनी सीडीज बनाई जाएंगी, ये आपको निकालना है। ठीक है, सेमी क्लासिकल से शुरू कर देते हैं थर्ड के लिए। तो सेमी क्लासिकल की कितनी सीडी बनेगी? सेमी क्लासिकल, देखिए सेमी क्लासिकल के हिस्से में है ट्वेंटी परसेंट, यानी कि ट्वेंटी परसेंट। अब ट्वेंटी परसेंट किसका? थाउजेंड सीडीज का। टोटल सीडीज थाउजेंड बनानी है ना, तो थाउजेंड। तो जब हम ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे थाउजेंड सीडीज का, तो इसकी आंसर आएगा, ये दो जीरो से दो जीरो कट गई, ट्वेंटी को टेन से करेंगे तो टू हंड्रेड। तो टू हंड्रेड सीडीज बनाई जाएंगी सेमिकल क्लासिकल म्यूजिक की। इसी तरह से आप बाकी सबका भी निकालेंगे। सेकंड में ले लेते हैं क्लासिकल। तो क्लासिकल की, क्लासिकल म्यूजिक की सीडीज बनेंगी। क्लासिकल के हिस्से में है टेन परसेंट। टेन परसेंट किसका? थाउजेंड सीडीज का। टोटल सीडीज तो थाउजेंड बनानी है ना, तो टेन परसेंट निकालेंगे थाउजेंड का। ये दो ऊपर की जीरो नीचे की जीरो से कट गई, तो ये आ गया टेन टेन ज़ार हंड्रेड। तो हंड्रेड सीडीज बनाई जाएंगी क्लासिकल म्यूजिक की। अब नेक्स्ट है फॉक, फॉक म्यूजिक की। तो फॉक म्यूजिक के हिस्से में आता है थर्टी परसेंट। तो थर्टी परसेंट ऑफ थाउजेंड यानी थाउजेंड सीडीज का थर्टी परसेंट। इसी तरह से ये दो जीरो ऊपर वाली नीचे से कट गई, तो थर्टी टेन ज़ा थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड सीडीज बनाई जाएंगी फॉक म्यूजिक की। लास्ट बचा आपका लाइट, लाइट म्यूजिक की। तो लाइट के हिस्से में है फोर्टी परसेंट। तो फोर्टी परसेंट सीडीज टोटल कितनी है? थाउजेंड। तो थाउजेंड का फोर्टी परसेंट हो गया, ये दो जीरो नीचे की दो जीरो से कट गई, फोर्टी टेन ज़ार फोर हंड्रेड। तो चार सौ सीडीज बनाई जाएंगी लाइट म्यूजिक की। तो ये आपका क्वेश्चन फर्स्ट था। I hope आपको अच्छे से समझ।